नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राजेश उधवा, आप देख रहे हैं Khabarnama Haryana. आज धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद परांडे जी पहुंचे हैं। एक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए पहुंचे थे। आज हम इनसे विश्व हिंदू परिषद के प्रकल्पों और देश के वर्तमान हालातों पर चर्चा करेंगे। नमस्कार सर। सर, सबसे पहले तो धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में पहुंचने पर आपका स्वागत है कि गुरु पूर्णिमा का पूर्णिमा का कार्यक्रम में आप भाग लेने के लिए पहुंचे हैं। सर, मैं ये जानना चाहूँगा कि इस समय जो वर्तमान हालात हैं, इस्लामिक आतंकवाद आतंकवाद जो है बड़ा जोर शोर से मुद्दा बना हुआ है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
ऐसा है कि ये देश में हिंदू संस्कृति, हिंदुओं का कल्याण, हिंदुओं का हित, यह केंद्र बिंदु में रखकर ही सब कुछ सोचना चाहिए। इस्लामिक आतंकवाद यह हिंदुओं के ऊपर हिंसात्मक आक्रमण करके हिंदू समाज को डराने का सोच रहा है, किंतु यह कभी भी संभव नहीं है। हिंदू समाज को संघर्ष का बहुत बड़ा अनुभव है और कोई हिंसा से हिंदू समाज को डरा नहीं सकता है। और ये जो ऐसी हिंसा करने वाले लोग हैं, हिंदू समाज अपने पराक्रम से इनको समाप्त करेगा, इनकी हिंसा को भी समाप्त करेगा, ऐसे हिंसक लोगों को भी कानून के रास्ते से जाकर इनको हम पूर्ण जवाब देंगे।
सर, 2014 से सत्ता में भाजपा सरकार है, 2021 में पूरा कंप्लीट ठीक ठाक चला गया, पिछले छः महीनों में ही ये आतंकवाद जो है तेजी से बढ़ा है, इसकी क्या वजह मानी जा सकती है सर? पिछले छः महीनों में कोई सात साल ऐसा प्रभाव देखने को नहीं मिला।
बहुत सारी विदेशी शक्तियाँ और बहुत सारे उनके हस्तक जो भारत में है, वैसे ही कम्युनिस्ट विचारधारा के लोग जो भी हिंसा में विश्वास रखते हैं, गैर कानूनी जो धर्मांतरण ईसाई मिशनरियों द्वारा हो रहा है उस तरह की शक्तियाँ और इस्लामिक आतंकवाद की शक्तियाँ, ये सारी शक्तियाँ भारत को तोड़ने का प्रयत्न कर रही हैं और इसलिए इनके षड्यंत्र है। तो इनको जैसा दिख रहा है कि हिंदू संगठन और हिंदू संगठन की शक्ति बढ़ रही है और इनके पास दूसरा मार्ग नहीं बचा है, तो इसलिए अभी पूर्ण रूप से हिंसा के मार्ग के ऊपर जा रहे हैं। इस मार्ग से भी वो जीतेंगे नहीं, इनकी हार निश्चित है।
तो सर, इन तमाम हालातों के बीच विश्व हिंदू परिषद अपनी भूमिका किस प्रकार से निभा रहा है?
एक तो समाज की एकता बनी रहे इसलिए विश्व हिंदू परिषद कार्य करता है। एक धर्म, एक संस्कृति, एक मातृभूमि, इस आधार के ऊपर हम हिंदू समाज का संगठन करते हैं और इसलिए अपने देश के प्रति, धर्म के प्रति, संस्कृति के प्रति भक्ति का भाव जागृत करना और कर्तव्य, कर्तव्य यानी इसकी सेवा करना, इसकी रक्षा करना, और इसलिए विश्व हिंदू परिषद ये संपूर्ण हिंदू समाज का संगठन है।
और समाज शोषण मुक्त बने, समता युक्त बने, ये हमारा प्रयास रहता है। आज विश्व हिंदू परिषद पाँच हजार से ज़्यादा सेवा कार्य, यह शिक्षा, चिकित्सा, आर्थिक स्वावलंबन, महिला सशक्तिकरण ऐसा समाज के कमजोर वर्गों में चला रहा है। साथ ही में पूज्य साधु संतों के मार्गदर्शन में पूर्ण देश भर में अच्छे संस्कार बने, ये हम प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि इस देश का हित हिंदू हित में ये मानते हैं हम। इस देश की संस्कृति, इस देश का इतिहास, यहाँ की परंपरा ये हिंदू है और इसलिए जब तक इस देश में हिंदू बहुमति रहेगी तभी इस देश का और समाज का कल्याण होगा। हिंदू की आबादी कम हो जाएगी तो इस देश, धर्म, संस्कृति को, परंपरा को बहुत खतरा है। दूसरी बात है इसमें कि जो एक गंगा जमुना तहजीब की बात लोग करते हैं वह एक बहुत भ्रमित करने वाला विषय है। आप प्रयाग में गए होंगे, गंगा जी यमुना जी का संगम होता है, सरस्वती जी का भी संगम होता है, उसके बाद में गंगा जी का नाम क्या है? गंगा यमुना नहीं है वहाँ नाम, गंगा ही है। तो तहजीब गंगा जमुना वाली नहीं हो सकती है, गंगा की ही तहजीब है, हिंदू की ही तहजीब है। ये सबको समझना पड़ेगा। आपकी उपासना अलग हो सकती है, मगर यहाँ की परंपरा, यहाँ के मूल्य, यहाँ की संस्कृति यह हिंदू ही है, ये सबको स्वीकारना चाहिए।
सर, आज के दौर में जिस प्रकार बच्चे प्लस टू करते हैं, टेंथ करने के बाद भी देखने में आया कि अधिकतर बच्चे विदेशों की ओर रुख कर रहे हैं और जो युवा पीढ़ी है कहीं ना कहीं अपनी सभ्यता संस्कृति से दूर होती जा रही है। तो इस युवा पीढ़ी को अपने देश में ही अपनी सभ्यता और संस्कृति का प्रचार करने के लिए, रोजगार पाने के लिए विश्व हिंदू परिषद कुछ कार्य कर रहा है?
विश्व हिंदू परिषद युवाओं का बहुत बड़ा संगठन एक चलाता है, वो बजरंग दल। आज बजरंग दल के साथ में लगभग 24 लाख से ज़्यादा युवक जुड़े हुए हैं, हर जाति बिरादरी, हर भाषा, हर प्रांत, पंथ, संप्रदाय के। तो अभी हम लोगों ने युवाओं के लिए रोजगार, रोजगार का अर्थ नौकरी नहीं, व्यवसाय, ये प्रयत्न बजरंग दल ने बड़े प्रमाण में प्रारंभ किया है। और विश्व हिंदू परिषद बहनों के लिए, अन्य भी ऐसे समाज के फिर अन्य वंचित वर्गों के लिए अभी यह प्रयास कर रही है। पिछले छः माह में हम लोगों ने एक हज़ार नौ सौ नौ इतने युवाओं के हाथ के लिए काम दिया है। तो ये एक बहुत बड़ा प्रयत्न एक सामाजिक संगठन करके हम कर रहे हैं और ये प्रयास हमारे बहुत बड़े प्रमाण में बढ़ेंगे कि युवा अपने गाँव में रहे, खेती से जुड़े। पिछले साल हमने चार हजार से ज़्यादा किसानों का जैविक कृषि के लिए प्रशिक्षण किया है। तो अपनी जो खेती है वो कम खर्चे में, अधिक मुनाफे में, अधिक नफ़े में कैसे कर सकेंगे, ये भी हम प्रशिक्षण दे रहे हैं। हम पुजारियों का प्रशिक्षण ले रहे हैं। तो एक उदाहरण देना है तो तमिलनाडु में हमने बीस हजार से ज़्यादा पुजारियों का प्रशिक्षण किया है, जिनमें 20-25 प्रतिशत केवल ब्राह्मण पुजारी होंगे, शेष अन्य जाति बिरादरी के हैं। तो संपूर्ण समाज को पूजा विधि आना चाहिए, पूजा का अधिकार ये मानने वाले हम हैं।
सर, आप आज कुरुक्षेत्र में हैं, हालात सभी पूरे देश में एक जैसे हैं। कुरुक्षेत्र की अगर मैं बात करूं तो कुरुक्षेत्र में भी मुस्लिम समुदाय के लोग, बांग्लादेशी लोग काफ़ी संख्या में कुरुक्षेत्र में अलग-अलग नाम बदलकर, चाहे कारोबार बदलकर रह रहे हैं। कई बार चर्चा होती है, कई मामले भी सामने आ चुके हैं कि इस अल्पसंख्यक समुदाय के कुछ युवा लड़कियों को लेके फरार हो गए, बड़े विवाद भी हुए। तो ऐसे लोगों पर प्रशासन द्वारा कार्रवाई नहीं की जाती। संगठन अपनी ओर से कार्य कर रहा है, लोगों को जागरूक कर रहा है, बावजूद इसके उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। इस पर सर क्या कहेंगे?
नहीं, मुझे लगता है कि समाज ने भी जागरूक होना चाहिए। विश्व हिंदू परिषद तो जो करना है वो कर ही रही है। विश्व हिंदू परिषद का कार्य इस दृष्टि से बढ़ना चाहिए, ये भी आवश्यक है। किंतु ये कोई केवल एक संगठन करेगा, इससे पूरा होने वाला काम नहीं है। संपूर्ण समाज ने इसके लिए काम करना चाहिए, क्योंकि ये जो बाहर से आने वाले बांग्लादेशी घुसपैठी हैं, रोहिंग्या मुसलमान हैं, ये देश की आंतरिक सुरक्षा के लिए बहुत बड़े खतरे हैं। और ये लोग जो स्लीपर सेल्स बनते इस्लामिक आतंकवाद के, इसमें भी शामिल होते हैं। तो जिनको अपने देश की सुरक्षा की चिंता है, ऐसे हर जागरूक नागरिक ने इस विषय के बारे में सहयोग करना चाहिए। यह हर एक का कर्तव्य है। और सरकारी एजेंसियां भी जो चलती है, क्योंकि ग्राउंड लेवल पे तो व्यक्ति के ऊपर सब निर्भर रहता है, तो कितनी जिम्मेदारी के भाव से हर व्यक्ति काम कर रहा है, ये बहुत महत्व का है। तो इस ये ध्यान में रखकर काम करना चाहिए।
तो सर, अंत में मैं ये जानना चाहूँगा कि हरियाणा में आने वाले दिनों में विश्व हिंदू परिषद की ओर से क्या-क्या कार्यक्रम आयोजित होने जा रहे हैं?
विश्व हिंदू परिषद के साठ वर्ष दो वर्षों में पूर्ण होने वाले हैं, तो हरियाणा में भी इस दृष्टि से कार्य विस्तार और कार्य के दृढ़ीकरण का काम होगा। हम सेवा कार्यों की संख्या बढ़ाएंगे तो समाज के जो वंचित वर्ग है, जो कमजोर वर्ग है, उसके सशक्तिकरण के लिए हमारे शिक्षा, चिकित्सा, आर्थिक स्वावलंबन, कौशल विकास, ऐसे सारे कामों में हम जाएंगे। हर जिले तक, हर प्रखंड तक हमारा काम पहुंचे, यह भी विषय हम करेंगे। हिंदू समाज अंदर से निर्दोष बने, विषमता से जो भी ये पिछले डेढ़ दो हजार वर्ष में जो कुछ भी परिस्थितियां बनी है, तो हिंदू समाज पूर्णतया निर्दोष बने, यह भी हम प्रयत्न करेंगे। और जो गोहत्या, ईसाइयों का धर्मांतरण, लव जिहाद, इस्लामिक आतंकवाद, ऐसी जो सारी समस्याएं हैं, इसका मुंहतोड़ जवाब देने वाली शक्ति हम हरियाणा में खड़ी करने का प्रयत्न करेंगे।
जी सर, धन्यवाद हमारे समाज।